जियां दोस्तों वहां पे लिखा हुआ APFC पैनल इसका मतलब होता है कि Automatic Power Factor Controller यह अपनी तरीके से Automatic Power Factor को Maintain करता है जैसे कि इसकी Line Parallel दिया हुआ है अगले से पैलेल में है तो Power इढ़ा भी आएगा तो क्या कि उदर CT Connected किया हुआ है CT कि यह अपना कंट्रोलर है जो पावर को अबज़र्ब करता है कि कितना पावर हमारे थ्री फेस की लाइन में आ रहा है और उसके हिसाब से कि यह की वियार ओन अप करता है देखिए इधर 0.9 697 परलब के जितना चाहिए हो मेंटेन कर रहा है पावर फेक्टर डेट इस दा गुड़ पॉइंट नाइं वह बहुत ही अच्छा है ओओं नाइंफ़ प्याइट डेक्ट है देखिए इसको आच पाउठेक र्टर करने के लिए इपकुस आउछी इसे पावर केपिशिटर बोला जाता है 25 kvr की रेंज है इसकी वो इसका कनेक्शन डेलता है और रेटर करन 32.8 रहता है इसका कनेक्शन इधर से दिया हुआ है इसकी 3 lead wire आई हुई है यहां से के इंटरनल जाती है अभी आप सोचोगे के इतो बॉक्स टाइप है एक ऐसे पावर फेक्टर को मेंटेन करता होगा तो दोस्तों मैं आपको लिए कैसा वीडियो बनाने वाला हूं कि इसको में इसके बा सुना होगा या तो पड़ा होगा कि कैपेशिटर को data में कनेक्ट लिए जाता है तो इसमें कैसे data connected है और मैं आपको अलग से वीडियो बना के दिखाने वाला हूं तो यह मेरे कैपेशिटर लगे हुए इसमें अलग-अलग range के है यह आपको जो बॉक्स दीख रहे उसको फ इसा एकल में डी यॉइंड कर दिया गया है इसका एमप्रीड मींटर है और यह वल्लमेटर है जैसे पहलंद है किसे इसमें क्या है कि सिटी Connected है ये देखि़गोन कर दो लिए विजमें रीजाने सराइबरगर dough देखी और भीनोंरत है यह पावर फेक्टर कंट्रोलर का कनेक्शन है इधर सब कोईल के कनेक्शन आये हुए है और यह अपना वोल्ट मिटर का कनेक्शन है तो दोस्तों किएपना स्थीज आंप vos आप यहां से हम इसको औॉनब खर सकते हैं केसे माब ने पेयंगे जिसका कनेक्शन कीया हुआ है यह हमारा हमारा से एक एक यह से कर सकते हैं है इसको आप और अपना इस पेनल है नॉर्मली क्या होता है इंडुस्ट्री में आपवर के जाधा होता है और नौर्मली क्या है कि 90% से ज़ादा है बौर करेता है मोटर रियक्टिव पाउर कंजुम करती है मेगनेटिक फिल्ड पैदा करने के लिए जिसकी वज़े से क्या होता है कि लोस ज़्यादा हो जाता है और जिसकी वज़े से टोटल यूनिट ज़्यादा बढ़ जाती है यह और अपना कंजुम्शन कम होता है इसकी वज़े से क्या है कि मोटर की लाइब कम होती है हीटिंग होता है प्लस ज्यादा यूनिट आता है प्लस हमको इलेक्रिसिटी वोर्ट से पैनल्टी भी लगता है इसी वज़े से हर एक इंडेस्ट्री में या तो कॉमेर्शियल वीडिंग में इसी एपी एपसी पैनल बिठा ही रहती है तो दोस्तों आगे में आपको दिखाऊगा कि इसका इंटर्नली कनेक्शन कैसा होता है उसके बाद में जो वीडियो बनने वाला हूं वह बहुत ही इंप्रटन है क्योंकि यह कैपेशिटर कैसे वर्ट करता है चाहिए उसका टेस्टिंग करेंके लाइव टेस्टिंग में आपको दिखाने वाला हुँ इसना कि यह कैपेशिटर चल रहा है वह सही है या गलत है और और सही है तो दोस्तों मेरा वीडिय। आपको कैसा लगा Please लाइक, शेर और सब्सक्राइब माई चैनल, अगर आपको ऐसे वीडियो चाहिए, मैं आपके लिए हर एक वीडियो प्रैक्टिकल ही दिखा हुगा, एक्चुली कैसे वर्थ करता है, वो आपको फोटल ही दिखा हुगा, एपी एपसी से लेके ट्रांस्पार्म वर्थे लेके शेर्किट ब्रेकर से जो भी इंडर्स्री में यूज है ता सब्का मैं लाइव वीडियो आपको दिखाने वाला हुग, टैंक्स पोर वाचिंग,